हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आज जिस रोज स्वामी में और मुझे कमेंट आई थी कि अपनी बेटी से मिलवाईए तो ये मेरी बेटी है किरन आप सब कैसे हो? दोस्तों लोट डाउन है आज घर में रहा खुशी-खुशी दे आपके परिवाशा के लड़ाई ना करिया दोस्तों मदी चे के वे भी यहीं करिया धन्यवाद आज का हमारा टोपिक है बाप और बेटी का रिस्ता दोस्तों मा बेटी के रिस्ते पर तो बहुत लिखा जाता है लेकिन बाप और बेटी पर बहुत कम लिखा जाता है बेटी की विदाई के समय बाप सबसे आखिर में रोता है बाप की सब तो भावक्ता में रोते हैं पर बाप बचपन से विदाई तक सारे पल याद करकर के रोता है दोस्तों मा बेटी की रिष्टे पर तो सब बात करते हैं पर बाप और बेटी का रिष्टा भी समुद्दर से गयराता है हर बाप घर के बेटे को मारता है, डांटा है, धमकाता है लेकिन बेटी की हर गलती को नकली दादागिरी से नजर अंदाज कर देता है बेटा कुछ भी मांगे तो उसे एक बार को डांट मिल जाती है लेकिन बेटी अगर कुछ भी मांगे धीरे से भी मांग ले तो उसकी हर इच्छा पुरी होती है दुनिया उस बाप से सब कुछ लूट ले, सब कुछ मांग ले, तो भी वो हार नहीं मान था, लेकिन अपनी बेटी की आँखों के आंसू देखकर, जो अंदर से बिखर जाए, उसे बाप कहते हैं, और बेटी को भी घर में अपने बाप का बहुत गमंड होता है, किसी ने कु लेकिन उसकी हिम्मत उसके पिता ही होते हैं, बेटी की जब विदाई होती है, तो सब से मिलकर खुब होती है, लेकिन जब अपने पिता से मिलती है, तो फूट फूट कर होती है, उसे अपने पिता को छोड़ने का मन नहीं करता है, क्योंकि उस बच्ची को पता है, कि वो प प्रचिताई है जिसके घर में रहके जिसके चाओं में रहके वो अपनी हर जित पुरी करवा लेती है खेर बाप रोता भी है और अपनी बेटी की पीर थप थपा कर हिमत भी देता है कि बेटा चिंता मत कर चार दिन में आ जाओंगा तुझे वापस लेने और खुद निकल जा जाके फूट फूट कर रोता है जब तक बाप जिंदा रहता है बेटी माईके में हक से आती है और घर में जिद भी गर लेती है और कोई कुछ कह दे तो डट के बोलती है मेरे बाप का घर है और जब बाप मरता है और जब बेटी घर आती है तो वो इतनी चितकार के रोती है कि सब रिष्टेदारों को समझ้ा जाता है कि बेटी आईये क्योंकि उस दिन वो बेटी अपनी हिमत आउर जाती बाप के जाने के पाथ जब बेटी अपने भाई के घर आती है तो कभी वो जिद नहीं करती जो दिया खा लिया जो दिया पहन लिया, क्योंकि उसे पता है, जब तक उसका बाप जिन्दा था, तब तक सब कुछ उसका था, और अब आगे कुछ बोलने की हिम्मत नहीं है, बस इतना कहना चाहती हूँ, कि एक बाप के लिए बेटी उसकी जिन्दगी होती है, पर वो कभी बोलता नहीं है, और एक बेटी भी कभी बोलती नहीं है, बाप बेटी का प्रेम समुद्दर से भी गहरा, अगनी से भी पवित्तर होता है, ये कविता पवंजी ने मुझे कमेंट में लेगी थी, मुझे बहुत पसंद आई, इसलिए मैं आप सबको सुनाना चाहती हूँ, मुझको मेरा हक दो पाप मुझको मेरा हक दो पापा, बहुत कुछ कर दिखाऊंगी, लेने दो खुली हवा में सांसे, बेटे से ज्यादा फरज निभाऊंगी, मुझको मेरा हक दो पापा, बहुत कुछ कर दिखाऊंगी, उडने दो पतंके जैसी, उडने दो पतंके जैसी आसमा को छुकर आऊंगी क्यों डरते हो इस हेवानी दुनिया से अकेली सब पर भारी पड़ जाओंगी मुझको मेरा हकदो पापा बहुत कुछ कर दिखाओंगी माना डगर कठिन भोत हैं मनजिल तक फिर भी जाओंगी मुझपर भरोसा करो तुम कभी ना दुख पाँचाओंगी करो मेरे होसले बुलंद तुम अधूरे सपने पूरे कर दिखाऊंगी मत आंको कम मेरी ताकत को संतान का हर फर्ज निभाऊंगी मुझको मेरा होसले बुलंद तुम बहुत कुछ कर दिखाऊंगी समझा देना मेरी माता को जिसने नारी का हर दुख जेला है रखे होसला अब दिन दूर नहीं तुम दोनों का सम्मान बढ़ाऊंगी मुझको मेरा हक दो पापा बहुत कुछ कर दिखाऊंगी आएगा अगर वक्त बुरा भी हर सुख दुख में साथ निभाऊंगी नहीं बनूंगी कमजोर कड़ी अपने घर की ताकत बन जाऊंगी मुझको मेरा हक दो पापा बहुत कुछ कर दिखाऊंगी शान हूँ अपने बाबुल की कभी ना निचा दिखाऊंगी खेले कोई मेरी आन से रूप दुरगा चंडी का धर जाऊंगी मुझको मेरा हक दो पापा बहुत कुछ कर दिखाऊंगी